अस्सलाम वालेकुम dear learners and potential entrepreneurs and entrepreneurs, welcome in the video. हम बात कर रहे हैं Protecting Your Business Idea और हमने आपसे बात की थी कि हम आपके लिए लीगल एक्सपर्ट्स को बुलाएंगे। सो हमने अपने स्टूडियोज़ में बुलाया है रेहान अजीज़ साहब को, ही इज़ अ लॉयर, और मुझे ज्वाइन किया है रिजवान सलीम साहब ने, he is my co host. हम दो, ये दोनों पूरा का पूरा कोर्स आपके लिए एक साथ रिकॉर्ड कर रहे हैं। अच्छा, हमारी बात हो रही थी बिजनेस आइडिया और उसकी लीगल प्रोटेक्शन के हवाले से। हमने अपनी बात को इससे पहली वाली वीडियो में हमने बात की थी कि किस तरह आप एक सोल प्रोप्राइटर हैं, तो सोल प्रोप्राइटर होने के नाते या एक सिंगल मेंबर कंपनी होने के नाते किस तरह लीगली प्रोटेक्ट हो सकते हैं आप। रिजवान साहब, आपके जहन में कुछ और क्वेश्चंस भी आ रहे थे जब हम सोल प्रोप्राइटर से एक स्टेप आगे जाते हैं जिसमें पार्टनरशिप है और उसके बाद कंपनी भी है, सो why not हम उस एस्पेक्ट को भी एक्सप्लोर करें।
बिल्कुल इस तरह ही है, क्योंकि हमारे यहाँ प्रैक्टिस में ये समझा जाता है कि जब आप शुरू करते हैं तो मोस्टली you begin individually, तो वहाँ तो आप एज अ सोल प्रोप्राइटर काम कर रहे होते हैं और सिंगल मेंबर कंपनी भी जैसा रेहान साहब ने बताया बन जाती है। लेकिन कुछ पॉइंट्स ऐसे आते हैं कि जहाँ पर एक्सपेंशन करने के लिए आपको दूसरों के साथ शेयरिंग करनी होती है, जिसकी एक जनरल फॉर्म हमारे यहाँ पार्टनरशिप भी है और फिर किसी हद तक पार्टनरशिप की ही improved form private limited company होती है और उसके बाद फिर पब्लिक। बाज़ औक़ात आपके पास जो बिज़नेस आइडिया है उसका स्केल इतना ज़्यादा बड़ा होता है कि आपको पब्लिक से भी पैसे लेने पड़ते हैं। तो मैं रेहान साहब से मुख्तसरन ये सवाल पूछना चाहूँगा कि एक तो मुझे वो ये थोड़ा हमारी रहनुमाई कर दें कि पार्टनरशिप जो है उसको किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा लीगली प्रोटेक्ट किया जा सकता है।
पार्टनरशिप को जो डिफाइन किया जाता है वो ये है कि partnership is a relation between the persons who have agreed to share the profits of a business carried on by all or any one of them acting for all. ये जो दो लोग आपस में रिलेशन कायम करते हैं ये बेसिकली बिजनेस का रिलेशनशिप है। It's very professional relationship and you see government is interested कि बिजनेस एंटरप्राइज जो है ये फ्लरिश करे, सोसाइटी डायनामिक हो, सोसाइटी में कंट्रीब्यूशन लोग करें। तो उसके लिए सर पार्टनरशिप जो है रेगुलेट होती है द पार्टनरशिप एक्ट 1932 से। ये 1932 में बेसिकली वो जो दो लोग मिलके बिजनेस करना चाहते हैं उनके रिलेशनशिप को सिविलाइज्ड करने का एक नुस्खा है जिसको पार्टनरशिप एक्ट 1932 कहा जाता है।
जो पहली प्रोडक्ट पार्टनरशिप एक्ट 1932 देता है सर, वो ये है कि इसकी पार्टनरशिप डीड बनाई जाए। अब देखें, डॉक्यूमेंट और डीड दो लफ्ज़ जो हैं ये सामने आ जाते हैं। डॉक्यूमेंट वो होती है जिसमें कोई राइट किसी का नहीं होता, डीड वो होती है जिसमें राइट्स जो हैं वो कन्फर हो रहे होते हैं, ग्रांट हो रहे होते हैं। तो अगर आप कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी को ही देखें तो partnership deed is a kind of contract. जो दी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 जो है sir, you would be delighted to know that is not exhaustive law, कि वो सारे जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स आपकी इकोनॉमी हो रहे हैं उन सबको केटर नहीं करता, इनएग्जॉस्टिव लॉ है। तो उस जो पार्टनरशिप 1932 है, ये आप समझें कि सपोर्टिव कॉन्ट्रैक्ट्स के लॉज हैं। तो अगर पार्टनरशिप में आप जाना चाह रहे हैं, okay, basic principles contract act 1872 से ले रहे हैं और पार्टनरशिप एक्ट 1932 जो सिविलाइजेशन दे रही है उसके तहत इसको कोडिफाई करके रिलेशनशिप को कैरी करें। तो deed is a document, deed is a contract. अब ये डीड जो है अगर दो पार्टनर्स के दरमियान में है और दोनों घर पे रख लें, एक जब कॉन्फ्लिक्ट होगा तो एक वर्जन लेके आ जाएगा, दूसरा दूसरा वर्जन लेके आ जाएगा, तो डिस्प्यूट खड़ा हो गया कि कौन सा वर्जन जेन्युइन है। तो उसने कहा ओके फाइन, एक रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स क्यों ना बना दिया जाए, तो उसका ऑफिस क्रिएट किया गया। अब जब आप पार्टनरशिप डीड लिखेंगे, पार्टनरशिप डीड बनाएंगे, तो उसके साथ एक फॉर्म वन है जिसमें कुछ डिटेल्स होती हैं, पर्सनल डिटेल्स, आईडी कार्ड की कॉपीज लगेंगी, फिर वो अटेस्टेड कॉपीज होंगी आईडी कार्ड्स की, फिर वो डॉक्यूमेंट अटेस्ट होंगे, और जो डीड है वो सर एक हज़ार रुपये के स्टैम्प पेपर के ऊपर होती है। और जो स्टैम्प पेपर होता है उसकी अगर बैक साइड आप कभी देखें तो वहाँ पर बाकायदा उसकी इश्यूएंस का रिकॉर्ड होता है, और वो इश्यूएंस का रिकॉर्ड एक रजिस्टर होता है जो वो वेंडर ऑफ स्टैम्प पेपर जो है उसका रिकॉर्ड होता है, वो हाई कोर्ट के पास जाता है। तो बाकायदा ये जो डॉक्यूमेंट है ये स्टैम्प पेपर पे लिखी जाती है, इसका रिकॉर्ड रखा जाता है, और जब इसको स्टैम्प करके सिग्नेचर करके विटनेस भी किया जाता है तो सर ये फिर रजिस्ट्रार के पास जमा करवा दी जाती है। Registrar is basically custodian of that contract. तो जेन्युइननेस जो है कि ये दो लोग पार्टनरशिप में गए हैं, ये उसके पास इसका रिकॉर्ड होता है, और वो फिर उसके पास एक रजिस्टर है, तो रजिस्टर है लाजमी उस पर कोई एंट्री होगी, तो रजिस्टर होगा तो कोई रजिस्ट्रार होगा, तो कोई रजिस्ट्रार ऑफिस होगा, तो वहाँ से सर फिर वो एक सर्टिफिकेट इशू करते हैं जिसको फॉर्म सी कहा जाता है।
तो बेसिकली आप ये देखें, ये दो पार्टीज़ के रिलेशनशिप को या दो से ज़्यादा लोग जो इकट्ठे होकर काम करते हैं उनके रिलेशनशिप्स को रेगुलेट किया जा रहा है और दोनों को एक पेज पे रखने के लिए सारा सिस्टम जो है वो ऑपरेट किया जा रहा है। तो इसका रजिस्ट्रेशन का बाकायदा एक प्रोसेस है, बाकायदा एक ऑफिस है और बाकायदा इसको रेगुलेट किया जाता है।
ठीक रेहान साहब, बहुत शुक्रिया आपकी इस गुफ्तगू से बहुत सारे जो सवाल मेरे जहन में थे वो एड्रेस हो गए और उम्मीद है कि जो हमारे पोटेंशियल एंटरप्रेन्योर्स हैं वो भी इससे ज़रूर लर्न करेंगे। मेरा अगला सवाल आपसे ये है, कहते हैं कि जब बिज़नेस ने ग्रो करना होता है, जिस तरह आपने कहा कि गवर्नमेंट बहुत इंटरेस्टेड होती है, सोसाइटी भी इंटरेस्टेड होती है, तो फिर जो ग्रोथ है वो शायद फ्यूल नहीं की जा सकती जब तक कि आप नेक्स्ट जो लीगल स्ट्रक्चर्स हैं वहाँ पर ग्रेजुएट नहीं करते, यानी कि आप कॉरपोरेशन नहीं बनाते जिस तरह की प्राइवेट लिमिटेड है और पब्लिक लिमिटेड है। मैं आपसे चाहूँगा कि बहुत इख्तिसार के साथ थोड़ा सा ये रहनुमाई फरमा दीजिए कि अगर हमने एक प्राइवेट कंपनी बनानी है और एक स्टेज पे उसको पब्लिक भी करना है तो इसके लिए क्या लीगल रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जिस तरह आपने बहुत खूबसूरती से पार्टनरशिप के बारे में बताया।
देखिए सर, गुजारिश ये है कि ये तो पर्सनल कन्विक्शन की बात है ना कि मैं कितना डेवलप्ड हूँ, कितना मेरी अंडरस्टैंडिंग हो गई है बिजनेस में, मैं कितना मेच्योर हूँ और मुझे किन चीज़ों की ज़रूरत है इस वक्त। पार्टनरशिप में प्रॉब्लम ये होती है कि लाइबिलिटी अनलिमिटेड है, कि आपके पर्सनल एसेट्स और बिजनेस एसेट्स में फ़र्क नहीं किया जाता। अब फर्म जो है वो बिजनेस बड़ा फ्लरिश कर रही है, दे आर मेकिंग प्रॉफिट्स और उनको न्यू वेंचर्स भी नज़र आ रहे हैं, वो इनोवेशन की तरफ भी जा रहे हैं और प्रॉस्पेक्टिव क्लाइंट मार्केट भी मौजूद है। अब वो चाह रहे हैं कि हम कोई बड़ा बिजनेस करें, कोई बड़ा वेंचर करें। आपने देखा होगा कि एक प्रोडक्ट लेके आते हैं, उसके बाद मल्टीपल प्रोडक्ट्स वो प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। तो आपको पता है कैपिटलिस्टिक जो इकोनॉमी है इसमें जो कैपिटल है वो बड़ा वाइटल रोल प्ले करता है और कैपिटल का जो सोर्स है वो बैंक्स हैं। तो बैंक्स जो हैं वो बड़े रिलक्टेंट हैं पार्टनरशिप्स को बिजनेस के, के साथ उनको क्रेडिट लोनिंग देने में। वो चाहते हैं डॉक्यूमेंटेड बिजनेस एंटरप्राइज की तरफ, तो वो मिलती है सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट लिमिटेड या पब्लिक लिमिटेड में। अब आपने रिस्क लेना है, आप कोई नई इन्वेंशन लेके आए हैं और ह्यूज कैपिटल इन्वॉल्व है और कैपिटल इंटेंसिव आपकी बिजनेस है, तो आप फिर ऐसे करें कि आप थोड़ा सा आगे बढ़ें और आप कंपनी की तरफ जाएं। जब कंपनी की तरफ जाएंगे नेचुरली वो एक रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है। अब अगर आपकी इजाज़त हो तो एक लफ्ज़ जो इनकॉर्पोरेशन बड़ा इस्तेमाल होता है, इनकॉर्पोरेशन का जो लफ्ज़ है उसका मीनिंग है bringing many into one.
अच्छा, this is new for me.
This is absolutely a very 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 unique word devised by human brain.
अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि रजिस्ट्रेशन और इनकॉर्पोरेशन अल्टरनेटिवली इस्तेमाल किया जा सकता है।
No, not at all sir, bringing many into one. When आपके पास शेयर होल्डर एक लाख शेयर होल्डर है और शेयर होल्डर को आप इजाज़त नहीं दे रहे कि आप कहेंगे ये ओनरशिप है, तो आप उसको वो सब कहेंगे नेस्ले, वो सब कहेंगे ये कंपनी, ये कंपनी, वो कंपनी। तो bringing many into one, ownership का कॉन्सेप्ट जीरो। अब आप मुझे बताएं, एक स्टेट है, मुल्क है, उसमें कितने हाउस होल्ड्स हैं? सब अगर पाँच पाँच हज़ार की सेविंग करें और अगर एक शख्स आज जाके स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग कर दे कंपनी की और सब उसको पाँच पाँच हज़ार रुपया दे दें, और अगर दो दो लाख घर पाँच पाँच हज़ार रुपया दे दें, तो आप बताएं कितना ह्यूज कैपिटल इकट्ठा हो गया। अब ये कुछ चलाएंगे कौन? ये बेसिकली कॉर्पोरेट मैनेजर्स होते हैं जो कंपनी को चलाते हैं, और वो समटाइम्स ऐसे होता है कि जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो उसके एम्प्लॉयज़ भी होते हैं, एम्प्लॉई ओन्ड कंपनीज भी होती हैं। तो वो ह्यूज प्रोडक्ट क्रिएट करते हैं, कैपिटल इन्वेस्टमेंट खुद लेके आते हैं और प्रोडक्ट ऐसी प्रोड्यूस करते हैं कि पूरे स्टेक होल्डर्स को बेनिफिट होना शुरू हो जाता है। तो this is basically a corporatization phenomena जिसमें लेके आते हैं। अब सिंगल मेंबर में आप आ जाएं, वहाँ पर भी आपको लाइबिलिटी जो है वो कंट्रोल्ड होगी आपकी, बैंक्स आपके साथ डील करेंगे, आप रिस्क ले लें। अगर आप चाहते हैं कि मुझे इतना पैसा चाहिए, लेट्स सपोज आप सीमेंट की फैक्ट्री लगाना चाहते हैं, वो तो कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस है, उसके लिए तो ह्यूज कैपिटल चाहिए। तो ज़ाती आप शेयर होल्डर्स भी रखेंगे ताकि आप क्वालिफाई करेंगे डायरेक्टर या सीईओ उसके रहें, और रेस्ट ऑफ द मनी आप चाहेंगे कि स्टॉक एक्सचेंज के ज़रिए से आए। स्टॉक एक्सचेंज जो है वो कैपिटल मार्केट है, वहाँ पे शेयर शेयर्स जो हैं वो मार्केट की डिमांड सप्लाई पर फ्लोट करते रहेंगे। तो आप अगर देखें कि जो इकॉनमी है पूरी दुनिया की, वो about seventy percent in the hands of companies है, और बड़ा काम जो है वो सारे के सारे कंपनी के बैनर्स के नीचे हो रहे हैं। तो ये तो बंदे की जो एंटरप्रेन्योर है उसकी पर्सनल ग्रोथ पे डिपेंड करता है कि वो किस पेडिस्टल पे काम करना चाहता है। वो सोल प्रोप्राइटर से चला है, वो आहिस्ता आहिस्ता फर्म पे आ जाए, फर्म के प्रॉज एंड कॉन्स देखे, फिर वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की तरफ आए। इसमें एक सिर्फ बात मैं कहूँगा, सोल प्रोप्राइटर अकेला कुछ नहीं है। ये कॉन्सेप्ट जो है ये टीमिंग मांगता है। अगर आपकी टीम अच्छी है, कोई मार्केटिंग में अच्छा है, सेल्स में अच्छा है, कोई बिजनेस में अच्छा है, कोई अकाउंट्स में अच्छा है, कोई इनोवेशन में अच्छा है, कोई रिसर्च में अच्छा है, तो टीम जो है वो बिजनेस को आगे लेके जाती है। एक सिंगल एंटरप्रेन्योर जो है उसके लिए फोरमोस्ट जो चीज़ है वो टीमिंग करना है।
रेहान साहब, मेरा मेरा आखिरी सवाल इस पे रजिस्ट्रेशन पे, क्या रजिस्ट्रेशन एक्सपेंसिव होती है और क्या ये बिजनेस डूइंग बिजनेस को एक्सपेंसिव बना देती है?
नॉट एट ऑल, ये कॉन्सेप्ट जो है ये सही नहीं है। अगर आप जदीद दौर में देखें तो हर ऑर्गेनाइजेशन जो रजिस्टर करती है बिजनेस या बिजनेस से रिलेटेड, उसकी वेबसाइट्स अवेलेबल हैं, उसके ऊपर जो फ़ी है उसका शेड्यूल तक बताए हुए हैं उन्होंने, और यहाँ तक बताया होगा कि कितने अरसे में ये प्रोसेस करेंगे। तो प्रॉब्लम जो है वो लाई करती है कि आप कितने कन्वर्सेंट हैं। अगर आप कंफ्यूज्ड हैं और आप कोई काम करना चाहते हैं तो naturally you will be taxed by someone who is there to tax you. तो अगर आप वेल इक्विप्ड हैं, वेल अवेयर हैं, आप वेल कन्वर्सेंट हैं, तो आप बहुत नॉमिनल फ़ी में इसको रजिस्टर करवा सकते हैं।
सर, आपसे आ, हम इस मौके का फ़ायदा इस तरह से भी उठाना चाह रहे हैं because ये तो हो गई हमारे पास कि बिज़नेस आइडिया और आप उसको सोल प्रोप्राइटर हों, पार्टनरशिप पर हों या आ, अपनी कंपनी बनाना चाहें, किस तरह अपने बिज़नेस आइडिया को और बिज़नेस को लीगली प्रोटेक्ट कर सकते हैं। बहुत अहम सवाल है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का। आ, हम इसको भी इस डिस्कशन में लाना चाह रहे हैं because ये भी एक बहुत बड़ी लीगल प्रोटेक्शन होती है बिज़नेस के लिए। तो सबसे पहला सवाल तो यही है कि ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी और ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है क्या और पाकिस्तान में इसका जो गवर्निंग लॉ है वो कौन सा है?
देखिए मैडम, गुजारिश इसमें ये है कि ये जो आपका सवाल है ना, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, तो पहला कॉन्सेप्ट तो ये है कि राइट होता क्या है, दूसरी बात ये है कि ये प्रॉपर्टी क्या होती है, तीसरा ये है कि ये इंटेलेक्चुअल क्या है। राइट जो होता है ना जी, ये बेसिकली इंटरेस्ट इन समथिंग होता है। अगर interest in something protected by law है तो then that is right, otherwise it's a simple interest. अगर एक शख्स है, उसकी बाहर फरारी नहीं खड़ी हुई है और मैं उसके पास से गुजरा हूँ, मेरा बड़ा इंटरेस्ट डेवलप हुआ उसमें, but I can't take that for right, that is my simply interest. एक दूसरे साहब आते हैं जिनकी वो गाड़ी है, वो आते हैं, उसको गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, गो ही गोज। अब देखें, अब लॉ उसको नहीं पूछ रहा क्योंकि ओनरशिप उसकी है, पेमेंट उसने की है, नाम उसके है, पोजेशन उसका है, तो ये उसका राइट है। मेरा तो सिंपल इंटरेस्ट था। तो इस तरह हम ट्रैवल करते हैं, देखते हैं, बहुत सारी चीज़ों में इंटरेस्ट डेवलप होता है, लेकिन वो हमारा राइट नहीं होता। तो इसी तरह कोई बंदा है इंटेलेक्चुअल, अब देखें इंटेलेक्चुअल क्या चीज़ है। इंटेलेक्चुअल तो वो बंदा है जो चीज़ों को what, where, when, how, who, why के सवाल कर कर के लॉजिकल डिडक्शन पे जाके फाइंड करता है, उसको आप इंटेलेक्चुअल कहेंगे। कोई इंटेलेक्चुअल दिल में नहीं बनता, तो इसका एक प्रोसेस है। प्रोसेस क्या है? सवाल करें, सवाल करेंगे, जवाब ढूंढेंगे। अब उसके लिए बुक्स मौजूद हैं और सबसे आला चीज़ जो अवेलेबल है किसी भी डिसिप्लिन में, ख्वाह फिलोसफी हो या एंटरप्रेन्योर हो या अकाउंट्स हो, कुछ भी हो, उसका डिक्शन है, जिसको आप डिक्शनरी कहते हैं। हमारी फील्ड में, लॉ की फील्ड में ब्लैक्स लॉ डिक्शनरी जो है, ये The biggest philosophical source ever known in the world. तो इंटेलेक्चुअल ऐसे नहीं बना जाता। एक बंदा कहता है ये ये कोई Patent उसी का करवाएगा ना जहां पे कोई टेक्निकल इन्वेंशन वो लेके आए, तो टेक्निकल इन्वेंशन चाहिए Patent करने के लिए। अगर आपके पास टेक्निकल इन्वेंशन नहीं है तो Patent का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। You are not intellectual. पहले तो साबित करना है कि what are you talking, that is intellectual. तो इंटेलेक्चुअल का लफ्ज़ जो है, इसके साइनोनिम्स जो हैं वो रैशनल, लॉजिक, अंडरस्टैंडिंग, कॉन्सेप्चुअल, और कोई ऐसी चीज़ जो डिस्टिंग्विशिंग है,
बहुत अलग हो।
अलग हो। It is our duty to complete the knowledge. Knowledge जो है ये हमेशा पार्शियलिटी में है, इनकम्प्लीट है, और उसको जब ऐड करते हैं तो वो रिसर्च से होता है। तो ये Patent और डिज़ाइन, ये दो जो चीज़ें हैं। Patent तो उस चीज़ का होता है कि आपने कोई नया कोई टेक्निकल प्रोसेस जो है वो इन्वेंट किया है, आपने कोई नई डिवाइस बनाई है, कोई टेक्नोलॉजी आप लाए हैं कि आप देखें जी पेट्रोल के बगैर गाड़ी चलेगी, ओके फाइन, ये आपकी टेक्निकल इन्वेंशन है। अब आप जब ये टेक्निकल इन्वेंशन कर लेते हैं तो एक तो आप इंटेलेक्चुअल हैं, दूसरा कहीं से एक ख़ास बंदा है वो उस इन्वेंशन को चोरी करे और ले जाकर ख़ुद इस्तेमाल कर दे और क्रेडिट भी ले और उससे वो इकोनॉमिक एक्टिविटी भी एक्टिविटी भी करे, कैसा लगेगा?
यकीनन ये एंटरप्रेन्योर्स के लिए बड़ा एक मुश्किल मरहला होगा कि वो इतनी जिसे कहते हैं ना एक फटीग के बाद एक आइडिया जो है वो डेवलप करें and the idea is being you know.
आपको एक और बात बताऊं, ये इन्वेंशन अगर आप सोच के करेंगी तो इन्वेंशन नहीं होनी। इन्वेंशन करने बैठेंगे, ढूंढेंगे जिसको वो नहीं मिलेगा, कोई और चीज मिलेगी। This is invention. और basically this is the result of concentration power. और ये कॉन्सेंट्रेशन की पावर जो है ये इन्वेंट करती है चीजें। तो जब किसी इंसान ने जो इस लेबोरियस जॉब से गुजरा, और अगली बात भी ये है कि कुदरत ये नहीं देती कि ये आप इन्वेंट करेंगे, ये है ही नहीं। ये तो लोग सिलेक्टेड होते हैं जिनको अता होती है, वो इस प्रोसेस में लगे होते हैं और वो बेसिकली नेचुरली उनकी जो केमिस्ट्री है वो वैसी होती है।
अच्छा रेहान साहब, आपकी गुफ्तगू से मेरे जहन की एक पुरानी कन्फ्यूजन है जो मैं क्लियर करना चाहता हूँ। क्या ये Patent, कॉपीराइट ये एक ही चीज़ें होती हैं या ये मुख्तलिफ होते हैं?
नहीं सर, इसका देखें जो इसके लॉज फ़र्क है। जब लॉज फ़र्क है तो इसका मतलब है इसकी स्पिरिट फ़र्क है।
जो ट्रेडमार्क है ना सर, ट्रेडमार्क में इन्वेंशन की ज़रूरत नहीं है। ट्रेडमार्क में तो आप ट्रेड जो करना चाहते हैं, आप लेट्स सपोज आप शर्ट खुद नहीं बनाते, कोई चीज़ आप मोटर बाइक खुद मैन्युफैक्चरर नहीं है, आप कहीं से बनवा रहे हैं, तो जहाँ से बनवा रहे हैं वो इंटरेस्टेड नहीं है उसको कोई सिंबल देने में, आप उससे सारी प्रोडक्ट ले लेते हैं और अपना सिंबल उस पर लगाते हैं। इट्स अ वर्ड, फ्रेज और अ सिंबल। अब सिंबल क्यों है? जो कम्युनिकेशन है ना, बेस्ट कम्युनिकेशन जो है वो साइलेंस है। सबसे बेस्ट कम्युनिकेशन इज साइलेंस। अब साइलेंस से जरा थोड़ा सा आगे आए तो सिंबल्स पे आती बात। यू कम्युनिकेट विद सिंबल्स। आप देखते हैं कि ये ब्रांड है, उसका सिंबल है, आप कहते हैं ओके फाइन, इसका सोर्स जो है आप उस तक पहुंच जाते हैं उस सिंबल की वजह से। वो सिंबल है, इस तरह का सिंबल है, कोई किसी रेड क्रॉस का आप सिंबल देख लें, वो किस तरह के सिंबल्स हैं, पहचान जाते हैं कि ये ब्रांड वो है।
बहुत से ऐसे ब्रांड्स हैं जिनके सिर्फ सिंबल्स हैं, हम देखते ही पहचान जाते हैं कि ये सर्टेन ब्रांड है। बिल्कुल,
अब जब आप ट्रेडमार्क अप्लाई करते हैं तो आपका पर्पज ये होता है कि मैं ट्रेडमार्क लेने वाले बंदे की रेजोल्यूशन अपने साथ ये होती है, I will be very honest with my product. Naturally उसके जो करेक्टरिस्टिक्स प्रोडक्ट के होंगे वो ऑनेस्टी पे बेस्ड होंगे, क्वालिटी भी होंगे। तो जब जब आप क्वालिटी उसको दे रहे हैं, it means you are making that thing free from defects, durable thing, long lasting thing,
क्योंकि वो अपनी पहचान दे रहा है उसको।
ट्रेसेबिलिटी भी तो आ जाती है।
traceability, authenticity, genuineness.
बिल्कुल,
तो बहुत सी चीज़ें हैं कि अगर मैंने वो खरीदनी है तो मुझे वो ट्रेडमार्क नजर आ गया, I am satisfied. I am going on motorway, I am having the tyres in my car and I know I have put very good brand of tyres with me. तो हाईवे टू हेवन, आप देखें कितना ज़बरदस्त आप ट्रैवल करते हैं, आप उसके साथ क्या होते हैं, कंफर्ट लेवल आपका बहुत होता है, आपकी एनकरेजमेंट कितनी होती है। तो ट्रेडमार्क बेसिकली ऐसा बिजनेस एंटरप्रेन्योर जो क्वालिटी में काम करना चाहता है, जो नाम बनाना चाहता है। और आप देखें कि बहुत सारे आप Trademarks देखेंगे कि जो पूरी दुनिया में ग्लोबल Trademarks हैं।
ग्लोबल Trademarks जिनको हम कहते हैं,
और यू सी जो ग्लोबल Trademarks हैं, ये जो इंग्लैंड है ना जी, इसको वर्कशॉप ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है। अगर कहीं इंडस्ट्रियलाइजेशन अगर शुरू हुई है तो वो इंग्लैंड से स्टार्ट हुई है। तो वहाँ के लोग जिन्होंने इनोवेशन की, जिन्होंने इन्वेंशंस की, जिन्होंने टेक्नोलॉजी को आगे लेके आए हैं, तो उन्होंने कहा कि भाई ये क्या होगा कि अगर हम इतनी इन्वेंशन करें, इतना इसमें इनपुट डालें और कोई उठे और वो अपने नाम से उसको कर ले। तो उन्होंने कहा ओके, कुछ कंट्रीज़ इकट्ठी हो गई, उन्होंने कहा पेरिस कन्वेंशन कर लो एक, कि ये कंट्रीज़ हैं जिसको साइन करेंगी और इन्होंने आपस में एक मुआहिदा कर लिया है कि जहाँ कहीं इन्वेंशन होगी और जहाँ कहीं वो रजिस्टर हुई होगी, अगर उस तरह की इन्वेंशन उनकी कंट्री में होगी उसको चीट करने की कोशिश करेगा तो पेरिस कन्वेंशन के तहत प्रायोरिटी उस कंट्री को मिलेगी जिसमें वो पहली दफ़ा रजिस्टर हुआ। तो आप देखें ग्लोबली प्रोटेक्शन है।
कितनी बड़ी लीगल प्रोटेक्शन है। बिल्कुल।
तो Pakistan is a signatory to Paris Convention. तो यहां पर भी आप देखें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान है, आईपीओ जिसे आप कहते हैं, इसका 2005 में ये एक लॉ है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्डिनेंस, उसके तहत ये बनी है। और इस बॉडी को ये उन्होंने काम दिया है कि आप इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज जो हैं, यानी जो ब्रेन की प्रोडक्ट्स हैं, जो इन्वेंशन है, इन्वेंशन में Patent है, इन्वेंशन में डिज़ाइन है। अब जो Patent है ये तो टेक्नोलॉजिकल इन्वेंशन है, डिज़ाइन क्या है? किसी चीज़ की एस्थेटिक जो सेंस है, जैसे ये कोई चीज़ हमारे सामने पड़ी है, इसकी जो आ, इसकी शेप जो है, आप समझ लें कि शेप में जब आप जाएंगे तो ये डिज़ाइन है। टेक, जो, जो टेक्नोलॉजी में आपने इन्वेंशन किया तो जाएंगे तो वो Patent है। अब आप आए कॉपीराइट। कॉपीराइट जो है वो टेक्निकल इन्वेंशन का नहीं है, ये बेसिकली है लेट्स सपोज पोइट्री, ड्रामा आपने बनाया, लिखा है, आप कोई सिनेमेटोग्राफी करते हैं, फिल्म मेकिंग है, रिकॉर्ड्स आपने किए हैं, कोई ऑडियो बनाए हैं, या इस तरह की जो भी लिटरली काम लिटरेरी काम है, उसको जब आप करवाते हैं रजिस्टर्ड कि बाकी आउस्ट हो जाएं, ये मेरे नाम पे रहे, उसको आप कॉपीराइट कहते हैं।
इनके लॉज एक हैं,
और ये
लॉज फर्क है,
लेकिन जो गवर्निंग ऑर्गेनाइजेशन है वो एक ही है,
copy copyright copyright governing organisation एक है, आईपीओ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन एक गवर्निंग बॉडी है, उसके तहत Copyrights भी आते हैं, लॉज डिफरेंट है।
आईपीओ जिसको कहते हैं।
जो कॉपीराइट जो है ये कॉपीराइट ऑर्डिनेंस 1962 है प्रॉबेबली, और ट्रेडमार्क ऑर्डिनेंस 2000 है, और Patent ऑर्डिनेंस 2000 है, और डिज़ाइन ऑर्डिनेंस 2000 है। तो ये सारे लॉज हैं।
जान साहब, एक जो बिजनेस है, ख़ासतौर पर छोटा बिजनेस और उसके बाद उसकी बाकी स्टेजेस भी, उनको ज़्यादातर इनमें से किससे कंसर्न होता है, ट्रेडमार्क से, Patent से या कॉपीराइट से?
ये ये सर ज़्यादातर trademark, patent, design, trademark, patent, design. Copyright तो लिटरेरी काम, लेकिन जो लोग बुक्स पब्लिश करते हैं, जो नॉवेल्स पब्लिश करते हैं, वो कॉपीराइट में आते हैं, उनका ट्रेडमार्क भी होता है।
डिस्कशन तो बहुत इम्पोर्टेंट है, आ, लेकिन बहरहाल आपको सिर्फ ओरिएंटेशन देनी है, ट्रेडमार्क क्या है और Patent क्या है और इसके साथ के कॉपीराइट क्या है, और ये सारे मैटर्स अगर आप बिज़नेस में आ रहे हैं या बिज़नेस को डाइवर्सिफाई करना चाह रहे हैं, एक्सपैंड करना चाह रहे हैं, बहुत क्रिटिकल हो जाते हैं। और चूँकि हम अब एक ग्लोबल सिटीज़न हैं, एक आइडिया यहाँ फ्लोट होता है और पता चलता है कि वो आइडिया किसी और जगह पे भी जो है वो एग्जीक्यूट हो रहा है, तो आप कभी भी और किसी वक्त भी किसी लीगल जो है ना कॉम्प्लिकेशन में फंस सकते हैं। डिस्कशंस को और आगे लेके चलेंगे, लेकिन फ़िलहाल के लिए इस डिस्कशन को यही क्लोज़ करते हैं। See you in the next video.